कि ये एक फैक्ट चेकर है, इस्लामी है और जकात फंड पर अरबों अरबों करोड़ों रुपए इसके पास आ रहा है। जुबैर, जरा इसको भी देखना बहुत जरूरी है कि ये कहां रहता है।
नमस्कार, मैं मोहम्मद फैसल और आप देख रहे हैं National Dastak. आज वो सारी बड़ी खबरें लाया हूं जो आपके लिए ज़रूरी है कि किस तरीके से आज सिर्फ जय श्री राम का नारा लगाकर आप खुलेआम गुंडागर्दी कर सकते हैं और पुलिस, प्रशासन और अदालतें सब खामोश तमाशाई बनकर आपका साथ देगी। ये मैं नहीं कह रहा हूं, वीडियो के वीडियो में दिखाऊंगा सबूतों के साथ। वहीं दूसरी तरफ एक शख्स के फल सब्जी फेंक दिए जाते हैं जो ठेला लगा रहा था, सिर्फ इसलिए क्योंकि वो मुसलमान था। तो ये सारी बड़ी खबरें हैं जो एक एक करके आपको दिखाऊंगा और एक्सप्लेन भी करूंगा कि आखिर देश में चल क्या रहा है। लेकिन उससे पहले इतना समझिए कि आ, आज आरएसएस और बीजेपी पूरी तरीके से बौखलाया हुआ है, वो भी सिर्फ दो मुस्लिम पत्रकारों से। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूं राना अयूब की और दूसरी तरफ mohjubair की, जो ऑल्ट न्यूज़ चलाते हैं, जो फैक्ट चेकिंग का काम करते हैं। एक तरफ राना अयूब इंटरनेशनल लेवल पे जाकर मोदी जी की पोल खोलती है, वहीं दूसरी तरफ mohjubair जो बीजेपी जो बीजेपी IT cell propaganda फैलाती है उसकी पोल खोलकर रख देता है और सच सबके सामने ला देता है। इसीलिए आज राना अयूब और mohjubair इनके निशाने पर है। इसीलिए मुसलमानों को, दलितों को, पिछड़ों को चाहिए कि वो अपने बच्चे को, कम से कम एक बच्चे को पत्रकार तो जरूर बनाएं, ताकि वो अपने हक अधिकारों के प्रति जागरूक रहे और सत्ता से सवाल कर सके और इन जैसे नफरतियों से संवैधानिक तरीके से लड़ सके। वही काम आज राना अयूब और mohjubair कर रहे हैं, जो लगातार बीजेपी और आरएसएस को खटक रहा है। अब बात करते हैं आज की जो बड़ी खबरें हैं वो एक एक करके मैं आपको दिखाता हूं। देखिए, सबसे पहले मिल्लत टाइम्स ने ट्वीट किया है, भारत में पत्रकारिता करना बहुत मुश्किल हो गया है। मेरे एक साथी ने मुझे एक वीडियो भेजा जिसमें पोर्न वीडियो में एडिट करके मेरा फोटो लगाया गया था। मुझे रेप की धमकी दी जाती है। आईजेएफ 2012 के मंच पर राना अयूब ने बयान किया अपना दर्द। तो अब जिसकी मैं बात आपको बता रहा था कि किस तरीके से राना अयूब को मेंटली और फिजिकली हर तरीके से उनको हैरेस किया गया है, किसी भी तरीके से उनको चुप कराने की कोशिश की गई है। तो लगातार उनकी फोटोज मॉर्फ करके socialmedia पर वायरल की जाती है ताकि इनकी, इनको अपमानित किया जा सके और इनकी आवाज़ को दबाया जा सके। अब वहीं देखिए दूसरी तरफ, अ, Hindu right wing in India lynching Muslim from their profession, Muslim road side vendor have become new target. आप देख सकते हैं एक मुस्लिम जो फल बेचता था, तरबूज बेचता था ठेले पर, उसका तरबूज फेंक दिया गया, ठेला उसका पलट दिया गया और उसको भगा दिया गया। और ये देख सकते हैं कि साथ में जो है गले में भगवा गमछा डालकर राम सेना के लोग घूम रहे हैं। ये देखिए एक शख्स जिसका नाम नबी बताया जा रहा है, उनके तरबूज का ठेला पलट दिया गया है, उनका सारा नुकसान कर दिया गया है, सिर्फ इसलिए क्योंकि वो मुसलमान हैं और मंदिर के बाहर अपना ठेला लगाते थे। अब ये खबर देखिए जिसकी मैं बात कर रहा था कि आप अगर जय श्री राम का नारा लेकर लगाकर कुछ भी अगर अपराध कर देते हैं तो आपके ऊपर कार्रवाई नहीं होगी। इस वीडियो में आप साफ-साफ देख सकते हैं, मध्य प्रदेश के कटनी रेलवे स्टेशन पर हनुमान मंदिर के सामने एक दीवार को ढा दिया गया और पूरी पुलिस इंतजामिया जो है वो देखती रही, इस पर कोई कार्रवाई नहीं हुई। अगर वहीं कोई मुसलमान होता और अगर वो सरकारी संपत्ति को नुकसान पहुंचा देता तो उसके घरों को नीलाम कर दिया जाता, उसके घरों को तोड़ दिया जाता, बुलडोजर चढ़ा दिया जाता। लेकिन चूंकि यहाँ पर राम के भक्त हैं और जय श्री राम का नारा लगा रहे हैं, इसलिए इन पर कोई कार्रवाई नहीं होगी। ये वहीं दूसरी तरफ देखिए, समाजवादी पार्टी के काम से संतुष्ट नहीं है सपा सांसद डॉक्टर शफीकुर रहमान बर्क, कहा मुसलमानों का कोई काम नहीं कर रही समाजवादी पार्टी। तो आप अंदाजा लगा सकते हैं जो बात हम लगातार कहते आ रहे हैं कि अखिलेश लगातार मुसलमानों के मुद्दे पर खामोश है, चुप है, वही बात अब उनके सांसद शफीकुर रहमान बर्क साहब ने कही है। इसको जरा सुन लीजिए।
मैं संतुष्ट, मैं I am not satisfied with the working.
काम कर रहे हैं वो? मतलब उनके कार्य संतुष्ट नहीं है, आपके मुसलमानों के हित में काम कर रहे हैं वो, नहीं कर रहे वो?
नहीं, पूरी समाजवादी काम नहीं कर रही मुसलमानों के लिए।
नहीं कर रहे।
तो सुना आपने। अब बात करते हैं mohjubair की। जी हाँ, वही mohjubair जो लगातार बीजेपी IT cell और आरएसएस का जो है प्रोपेगेंडा चकनाचूर कर देते हैं, उसकी सबके सामने पोल खोल कर रख देते हैं। उनके लिए स्वामी आनंद स्वरूप ने जो बयान दिया है वो सुन लीजिए कि किस तरीके से वो जुबैर को इस्लामिस्ट और जिहादी और पता नहीं क्या क्या कह रहे हैं, सिर्फ इसलिए क्योंकि mohjubair लगातार इनकी पोल खोलते रहते हैं और जो ये समाज में दंगा फैलाने का काम करते हैं उसको एक्सपोज करते हैं। इसको जरा सुन लीजिए।
ये एक फैक्ट चेकर है, इस्लामी है और जकात फंड पर अरबों अरबों करोड़ों रुपए इसके पास आ रहा है। जुबैर, जरा इसको भी देखना बहुत जरूरी है कि ये कहां रहता है।
तो सुना आपने। देखिए अब बात करते हैं यूपी की। यूपी में अगर आप बीजेपी के कार्यकर्ता हैं या बीजेपी के नेता हैं और आपने अगर अवैध जमीन पर कब्जा भी कर लिया और बिल्डिंग भी बना ली, तब भी आप उस पर कोई कार्रवाई नहीं होगी। ऐसा ही मामला हुआ है। देखिए पिंकी सिंह यादव ने ट्वीट कर कर जानकारी दी है, बुलडोजर लखनऊ के जानकीपुरम के नहर रोड पर अवैध इमारत बन रही, प्रशासन बुलडोजर लेकर गिराने गया, निर्माण बिना नक्शा पास किए हो रहा था। टीम पहुंची तो पता चला कि बन रही बिल्डिंग बीजेपी कार्यकर्ता की। बीजेपी विधायक नीरज बोरा भी पहुंचे, कार्रवाई रुक गई, बुलडोजर लौट गया। ये बुलडोजर भेदभावकारी और विध्वंसक है। बिना नक्शा पास किए मुस्लिम विधायक का पेट्रोल पंप ध्वस्त कर दिया गया। बिना नक्शा पास किए भाजपाई झुटपैये का मकान बन रहा। ये अन्यायपूर्ण भेदभाव कानून की नज़र में अगर सब बराबर नहीं तो इसका अंजाम बुरा होगा। आपको पता होगा कि किस तरीके से एक मुस्लिम विधायक का जो पेट्रोल पंप था उसको ढा दिया गया था और वहीं यहाँ पर बीजेपी के कार्यकर्ता अवैध जमीन पर कब्जा कर कर बिल्डिंग बनवा रहे हैं, इनके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं होगी। देखिए, वसीम अकरम त्यागी ने लिखा है, कर्नाटक के धारवाड़ में श्री राम सेना के उपद्रवियों ने तरबूज बेचने वाले एक गरीब मुस्लिम की चलती फिरती दुकान सिर्फ इसलिए तहस नहस कर दी क्योंकि वह मंदिर के आसपास तरबूज बेच रहा था। धार्मिक अल्पसंख्यकों पर लगातार हमले हो रहे हैं और नेशनल कमीशन फॉर माइनॉरिटी खामोश बैठा हुआ है। ये वो शख्स हैं जो तरबूज बेच रहे थे और जिनका तरबूज सड़क पर फेंक दिया गया, इनका नुकसान कर दिया गया है। ये देखिए, मध्य प्रदेश कैबिनेट द्वारा ये बिल पास किया जा चुका है कि सरकारी संपत्ति को नुकसान पहुंचाने वालों से भरपाई कार्रवाई करवाई जाएगी। मगर आपको भी पता है वो कानून इन लोगों के लिए नहीं है, किसके लिए है कानून सब जानते हैं। इस वीडियो में आप साफ-साफ देख सकते हैं कि किस तरीके से मध्य प्रदेश में कटनी रेलवे स्टेशन की दीवार को तोड़ा जा रहा है और वहां पर जो तोड़ने वाले हैं वो जय श्री राम का नारा लगा रहे हैं। तो आप देख सकते हैं कि मध्य प्रदेश में किस तरीके से कटनी रेलवे स्टेशन की दीवार को तोड़ा जा रहा है और जो शख्स तोड़ रहे हैं, जो लोग तोड़ रहे हैं, वो जय श्री राम का नारा लगा रहे हैं, इसलिए उनके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं होगी। एक बार जरा ये वीडियो भी देख लीजिए। तो देखा आपने, तो इस तरीके से आज कानून जो है वो सिर्फ किताबों में रह गया है, जमीन पर उसका कोई अस्तित्व नहीं है। अगर है भी तो वो सिर्फ दलित, पिछड़ा और मुसलमानों के लिए है और आरएसएस बीजेपी के जो गुंडे हैं वो खुलेआम कुछ भी कर सकते हैं, उनके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं होगी। तो ये बड़ी खबर थी कि किस तरीके से आज कर्नाटक में एक मुस्लिम वेंडर की तरबूज फेंक दिए गए हैं क्योंकि वो मंदिर के बाहर फल बेच रहा था। वहीं दूसरी तरफ मध्य प्रदेश में रेलवे की दीवार को गिरा दिया जाता है, सरकारी संपत्ति को नुकसान पहुंचा दिया जाता है, लेकिन इनके घर पे कोई बुलडोजर नहीं चलता क्योंकि ये जय श्री राम का नारा लगाकर ये काम कर रहे थे। तो ये बड़ी खबर थी जो हमने आपको बताई कि किस तरीके से आज देश में कानून सिर्फ किताबों में रह गया है और ज़मीन पर उसका कोई अस्तित्व नहीं बचा है। तो इस वीडियो पर आपकी क्या राय है, आप अपनी राय जरूर दीजिए। शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।